वैधानिक चेतावनी, बच्चे ये वीडियो नहीं अपनी बुक्स देखें। Hollywood Hindi screen प्रेजेंटिंग खटखटाना मतलब knock knock. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप भी सब्सक्राइब और घंटी को खटखटा दें। इस मूवी की शुरुआत में हमें एक हॉट कपल दिखाया जाता है जो रातों को रंगीन नहीं दिन को रंगीन बना रहे होते हैं, जिसमें इविन की अर्धांगिनी अर्धनग्न कपड़ों में अंग से अंग लड़ा रही होती है, जिससे पहले इन दोनों का मेल मिलाप आगे बढ़ पाता, इनके बच्चे जो हैं मन के सच्चे बिना दरवाजा खटखटाए हैप्पी फादर डे कहते हुए कमरे में आ जाते हैं, जिससे फादर का हैप्पी मूड अनहैप्पी हो जाता है। अब हमें पता चलता है ये जो हॉट कपल है जिसमें लड़के का नाम एबू और लड़की का नाम कैरी है। एबू एक आर्किटेक्ट मतलब वास्तुकार है जो मकान दुकान के नक्शे बनाता है। वहीं कैरी एक मूर्तिकार आर्टिस्ट है जो मूर्तियों पर अपनी कलाकारी दिखाती है। अब इस पूरी फैमिली का प्लान घूमने जाने का होता है, समुद्र के किनारे पर खोल के घूमने का, और ये इस सी ट्रिप के लिए निकल रहे होते हैं। तभी इबू के पास उसके ऑफिस से कॉल आ जाता है। वो कहते हैं ओसामा बिन लादेन ने एक बिल्डिंग को उड़ा दिया है, उसका तुम्हें नक्शा बनाना है, जिससे अपने इबू का बीच पर जाने का सपना तार तार हो जाता है। बाकी सब लोग इबू को छोड़कर निकल जाते हैं। अब अपने इबू भैया उसी मकान का नक्शा बना रहे होते हैं और रात हो जाती है। तभी बहुत तेज तूफान और बारिश होना शुरू हो जाती है। कुछ समय बाद अपने इबू के घर की घंटी बजती है और जब इबू बाहर जाता है तो देखता है भीगी हुई अर्धनग्न कपड़ों में दो कन्याएं पधारी हैं। वो अपने इबू से कहती हैं, हम एक पार्टी में मेल मिलाप जैसी क्रियाकलाप करने जा रहे थे, लेकिन इस तूफान में रास्ता भटक गए, इसलिए हमें शरीर नहीं सिर छुपाने को थोड़ी जगह चाहिए। और अपना इबू ठहरा दयालु टाइप का, वो इन जल से भीगी हुई परियों को घर में बुला लेता है। इन दोनों मेरकाओं के नाम बिल और जेनी होते हैं। घर में घुसते ही ये दोनों अपने इबू भैया के चारों तरफ मधुमक्खियों की तरह भिन भिनाने लगती हैं। इबू भी इनके नेक इरादों को समझ जाता है और इन बालाओं की एक कैब बुक कर देता है ताकि अपने इबू भैया का ईमान बच जाए। मौसम खराब होने की वजह से गाड़ी आने में 45 मिनट का समय लगेगा, इसलिए वो लड़कियां अपने कपड़े चेंज कर लेती हैं और अपने इबू से चिपकने लगती हैं। लेकिन इबू इन दोनों की कलाओं से मोहित नहीं होता। जब जेनी वॉशरूम में जाती है, बिल एक रोमांटिक गाना लगाकर अपने इबू से चिपक कर डांस करने लगती है। बाहर मौसम बहुत खराब था और जिससे पहले अपने इबू भैया का मौसम खराब होता तभी उसी टैक्सी वाले की कॉल आ जाती है, जिससे अपने इबू की आबरू बच जाती है। जब इबू इनके कपड़े देने जाता है उस समय दोनों बाथरूम में होती हैं। इबू कहता है तुम्हारी टैक्सी आ गई है, अपने कपड़े लो और जल्दी बाहर आओ, लेकिन वो इसका कोई जवाब नहीं देती, इसलिए इबू अपने नेत्र बंद करके उनके वस्त्र देने अंदर ही चला जाता है, लेकिन जब दोनों अप्सराओं को निवस्त्र देखता है तो अपने वचन का परित्याग कर देता है और वो दोनों भूखी बिल्लियां अपने इबू भैया का वस्त्र हरण कर लेती हैं। और फिर शुरू होता है कामसूत्र की 84 कलाओं का खेल, जिसमें कभी वो इबू का शिकार करती हैं, कभी इबू उन जंगली बिल्लियों का। जब इनका लड़क पक्कम खेल खत्म हो जाता है तब अपने इबू भैया घोड़ियों की सवारी करके घोड़े बेचकर सो जाते हैं। उधर वो टैक्सी वाला हॉर्न बजाकर चला जाता है। अगली सुबह जब अपने इबू भैया सोकर उठते हैं तो देखते हैं घर में बहुत शांति है और जब वो किचन में जाता है तो वो दोनों वहीं पर ब्रेकफास्ट कर रही होती हैं। इबू कहता है अब तुमको यहाँ से जाना चाहिए। तभी चैनी कहती है ये तो बस शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है क्या। तभी इबू की वाइफ का वीडियो कॉल आ जाता है जिससे बात करने के लिए वो बाहर चला जाता है, लेकिन वो दोनों इतना धूम मचा रही होती हैं इबू को कॉल काटनी पड़ती है। और जब वो अंदर आता है तो वो दोनों कैरी की पेंटिंग खराब कर रही होती हैं, जिससे अपने इबू पुलिस को कॉल करने लगता है। तभी जेनी कहती है बिल 18 साल से कम की है, जिसके साथ तुमने रात में बहुत चोरी सिपाही खेला है, अगर पुलिस आई तो हम तुम पर 76 लगाकर जेल में आ मिलो सजना पड़वाएंगे और साथ में 20 साल तक चक्की पिसवाएंगे। ये सुनकर अपने इबू के पैर के नीचे से पैंट खिसक जाती है, मतलब जमीन खिसक जाती है। तभी इबू की वाइफ की फ्रेंड बाहर आती है। जब वो उसे बात करता है तभी बड़ी बिल्ली जेनी उससे चिपकने लगती है, जिससे कैरी की फ्रेंड नाराज होकर वहां से चली जाती है। अब इबू इनको डरा धमकाकर गाड़ी से ले जाकर बाहर छोड़ आता है और घर की हालत सही करके लादेन वाले घर की डिजाइन तैयार करने लगता है। तभी उसे कुछ आवाज आती है। जब वो बाहर जाकर देखता है तो पीछे से बड़ी बिल्ली जेनी अपने इबू के सिर पर धमाका कर देती है, जिससे वो बेहोश हो जाता है और उसकी आंख खुलती है तब वो बेड से बंधा होता है और छोटी बिल्ली उसका जबरन शिकार करने लगती है और अपने शिकार करने के सारे हथकड़े इस्तेमाल करती है। अब हमें समझ में आता है ये छोटी कैट बहुत नॉटी कैट है। इधर अपने इबू भैया विषम परिस्थितियों में फंस गए, क्योंकि जबरदस्ती उनका सेक्सीकरण जो किया जा रहा होता है इस सब का वीडियो जेनी बना लेती है। जब सब शांत हो जाता है तब इबू भैया को जोश के बाद होश आता है और वो छोटी बिल्ली को फोड़कर बड़ी बिल्ली को फोड़ने जाते हैं, लेकिन बड़ी बिल्ली इबू भैया की उल्टा तोड़फोड़ कर देती है, जिससे इबू बेहोश हो जाते हैं। पता नहीं इबू भैया बार बार काहे बेहोश हो जाते हैं। जब इबू को होश आता है तो एक कुर्सी से बंधा होता है। अब जेनी और बिल उसके साथ केबीसी का गेम खेलने लगती हैं। तभी कैरी का फ्रेंड वो पेंटिंग लेने घर आ जाता है। जब घर के अंदर आता है तो इबू भैया को बंधा देखकर उसे खोलने लगता है। तभी जेनी और कैरी उस पेंटिंग को तोड़ने लगती हैं। कैरी का फ्रेंड ये सब करने से उसे रोकता है और इसी भाग दौड़ में उसका पैर स्लिप हो जाता है और सिर में चोट लगने की वजह से उसकी जीवन लीला खत्म हो जाती है। ये देखकर जेनी और बिल जोर जोर से हंसने लगती हैं। ये देखकर अपने इबू भैया डर जाते हैं। इससे एक बात तो साफ हो जाती है, इन लड़कियों की ट्यूबलाइट और बैक साइड तो सुपर है पर हेडलाइट खराब है, मतलब ये दोनों साइको हैं। इसके बाद ये इबू भैया के गार्डन में एक गड्ढा खोदती हैं और इबू भैया से कहती हैं चलो अब पकड़म पकड़ाई और छुपन छुपाई खेलेंगे और अगर तुम पकड़े गए तो तुम्हारा खेल खत्म। इबू भैया समझ गए कि इनकी हेडलाइट फ्यूज है और इनके पास गन भी है, इसलिए घर में छुप जाते हैं। लेकिन ये जंगली बिल्लियां इबू भैया की खुशबू से ढूंढ लेती हैं और रस्सी बांधकर उसे गड्ढे में दफना देती हैं। लेकिन इबू का मुंह बांधकर सिर बाहर रखती हैं और अपनी सच्चाई बताती हैं कि उन दोनों का प्लान उसे मारने का नहीं, बस उसकी मर्दानगी चखना था। अब वो उससे खुश है इसलिए यहाँ से जा रही हैं। लेकिन जाने से पहले इबू भैया और बिल का लकड़ पक्कम वाला वीडियो FB पर अपलोड करके और मोबाइल वहीं रखकर अगले शिकार के लिए निकल जाती हैं। अपने इबू भैया बहुत मुश्किल से हाथ बाहर निकालकर उस वीडियो को डिलीट की जगह गलती से लाइक कर देते हैं। अब हमें समझ में आता है अपने इबू भैया भी पूरे दास हैं। इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। अब आप लोग भी इबू भैया की तरह वीडियो लाइक करके जाएं। Thanks for watching.